आज हम आपको रोटेटर कफ रिपेयर किस तरह से किया जाता है यह एक एनिमेटेड फॉर्म में बताएंगे। इस वीडियो में हम स्मिथ एंड नेफ्यू के एंकर्स को किस तरह से यूज करते हैं उसके बारे में आपको बताने वाले हैं। देखिए, हेलिकॉइल एक बहुत ही एडवांस टेक्नोलॉजी है जिसका एक इंसर्टर होता है। यह जो एंकर होता है वो अंदर से खोखला होता है, तो इससे क्या होता है कि अंदर एंकर के अंदर हड्डी का जमावड़ा हो जाता है और एंकर का जो फिक्सेशन है काफी मजबूत हो जाता है। तो यहाँ हम देख रहे हैं कि ये हेलिकॉइल इंसर्टर को हम डालते हैं और उसके बाद एंकर को अंदर डाल देते हैं। जैसे जैसे हीलिंग होती है हड्डी अंदर बन जाती है। इन एंकर्स के माध्यम से जो टाके होते हैं उसको फर्स्ट पास मिनी डिवाइस के माध्यम से लिया जाता है और फर्स्ट पास मिनी डिवाइस के ऊपर टेप या सूचर्स जो हैं वो लोड किए जाते हैं और एक एक करके रोटेटर कफ टेंडन्स में से यह स्नायु हम बाहर निकाल लेते हैं। जब ऐसा करते हैं तो स्नायु के जो ऊपर और नीचे दोनों की लेयर है उसको अपने अंदर समाहित करना आवश्यक होता है। उसके बाद हेलिकॉइल नॉटलेस एंकर की मदद से हम इस कंस्ट्रक्ट को मजबूत बनाते हैं। इसको डबल रो नॉटलेस रिपेयर कहा जाता है। हेलिकॉइल नॉटलेस एंकर जो है वो तीन से चार टेप्स अपने अंदर ले सकता है और इसकी जो पुल आउट स्ट्रेंथ है वो काफी अच्छी होती है। इस एंकर के माध्यम से लेटरल रो रिपेयर बहुत ही सफलतापूर्वक किया जा सकता है। जो हमारे धागे रोटेटर कफ में से निकल जाते हैं उन धागों को एंकर में से निकाल के अंदर डाल दिया जाता है और उसके बाद लेटरल रो के माध्यम से रिपेयर किया जाता है। पहले एक काले कलर की कुंडी होती है उसको घुमाया जाता है और फिर ऑरेंज कलर की, भगवा कलर की जो कुंडी होती है उसको घुमाया जाता है और उसके साथ ही साथ यह जो एंकर है वो अपनी जगह पे काफी अच्छी तरह से फिक्स हो जाता है। तो इस तकनीक को हमारी भाषा में double row rotator cuff repair कहते हैं और स्मिथ एंड नेफ्यू के हेलिकॉइल एंकर्स और हेलिकॉइल नॉटलेस एंकर्स के माध्यम से यह सर्जरी बहुत ही सफलतापूर्वक की जा सकती है। दोस्तों, अगर आपको इस सर्जरी के बारे में कोई और जानकारी चाहिए तो आप नीचे दिए गए नंबर पे हमारे साथ संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।